हेलो एवरीवन वेलकम टू माई चैनल मैं महिश्राय स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल में तो यूजीसी नैग जी आरेफ परिक्षान नवंबर 2017 का ये कोशन पेपर है हिंदुस्तानी संगीत वोकल एंड इंस्टूर्मेंट वेख्या सहे तित्य प्रश्न पत्र का हल ह है ये 2017 नवंबर का ये तित्य प्रश्न पत्र का हल है तीसरा प्रश्न पत्र है ये उसका हल है तो चलो इस्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर एक निम्न में से कौन सा शब्द प्रवंद की धातूं से संबंधित नहीं है ए उद्ग्रा बी ध्रूव सी मिलापक ये डी तेनक तो आपका सही आंसर है डी तेनक ठीक है उद्ग्रा ध्रूव मिलापक आभोग ये प्रवंद की चार धातूं से संबंधित है तेनक प्रवंद की छें अंग से माने जाते हैं स्वर्विरुद्पद तेनक पाट ताल प्रवंद की पाँजाती मानी गई है ठीक है आगे चलते हैं कोश्न नंबर दो और ये भी देया हुआ है देखें प्रवंद की पाँजाती मानी गई है मेधिनी आंदिकंदिनी दीपिनी भावनी और तारावती आनंदिनी ठीक है कोश्न नंबर दो दुर्वागीत का उल्ले किस ग्रंत में मिलता है अ ब्रहदेशी बी संगीत मकरन सी नाट सास्त्र ये डी नार्दे शिक्षा तो आपका सही आंसर है दुर्वागीती का उल्लेक नाट सास्त्र में मिलता है चलो इसको थड़ा पढ़ते हैं दुर्वागीती का उल्लेक भरत क्रित नाट सास्त्र के 32 अध्याय में किया गया है ग्रंत 200 से 400 इस्पी पूर्व में लिखा गया है भरत ने इस ग्रंत की रचना नाट को सामने रख कर की थी इसमें 36 अध्याए हैं इसके अंतिम अध्याओं में 28 से 33 तक संगीत सास्त्र का विवेचन किया गया है और 32 में 32 जो इसका अध्याए है उसमें धुरुवगीत का वर्णन किया गया है चलो आगे चलते हैं कोशें नमबर 3 केवाड सब्द किस से सम्बंदित है ए प्रवंद B मागताल्य सी रागीती या डी ग्राम राग तो इसका सही आंसर है एक केवाड सब्द प्रवंद से सम्बंदित है मतंग के यह होगा इसका प्रवंद केवाड जो है केवाड सब्द प्रवंद से सम्बंदित है मतंग के काल आठ इस्वी तक देशी संगीत में अस्थं के प्रवंदों का निर्मान हो चुका था इन में से कुछ के नाम है कंद, आरग, गाथा, दुपदी, तिरपदी, चतुरंग, मात्रका, वस्तु, हंस्पद, गंज, लीला, केवाड और एटा, आदि तो केवाड सब्द का प्रवंद से ये संबंदित है और मतंग काल में आठ इस्वी में असंख माने गए हैं देशी के असंख प्रवंदों का निर्मान हो चुका है आगे चलते हैं कोर्शन नमबर 4 निम में से कौन सा लगन मूलक अलपत्व का उधारन है ए बिहा के आरो में दे, बी अलया विलावल में आरो में म, सी दर्बारी कांगडा के आरो में ग, डी तिलक कामोद के आरो में ग तो इसका सही आंसर है, बी, अलया विलावल के आरो में म, आईए देखते हैं कैसे अलया विलावल में आरो में म, लगन मूलक, अलपत्व का सूचक है, यहां राग विलावल ठाट का राग है, जाती इसकी साड़व संपूर्ण है वादी धहवत असमवादी गंधार गायन समय प्रात काल है, यह उतरांग प्रधान राग है, न्यास के स्वर सारे और प संप्रक्रती राग विलावल है, ठीक है, अलया विलावल का दूर संप्रक्रती राग है, वो विलावल है, और इसमें जो देख सकते हैं आप यह सा, म ह इसका जो है लगन मुलक है लगन मुलक है आगे चलते हैं कोशेन नमबर 5 तो यह दा कोशेन नमबर 5 सही कर्म को चुनिए ए है भावनी दिपनी आनंदिनी तारावती मेदिनी बताईए तो इसका सही आंसर है बी इसका सही है आंसर पहले मेदिनी फिर आनंदिनी फिर दिपनी फिर भावनी फिर तारावली ये प्रवंद की जाती अंग है, मेदिनी में 6, आनदिनी में 5, दिपनी में 4, भावनी में 3, तरावली में 2 अंग होते हैं, ठीक है, कोशन नमर 6 के और चलते हैं, अगर आपको लगे कि मैं जादा ही फास्ट करवा रहा हूं तो मुझे आप कमेंट कर देना, मैं इससे थोड़ स्पीड है, तो ठीक है, क्योंकि एक दो लोगों ने कहा था, काफी जिकी थोड़ा स्लो हो रहा था, वीडियो, तो इसलिए मैंने उसको थोड़ा सा फास्ट कर दिया है, तो आप बताना इस चीज़ के बारे में, कोशन नमर 6, निमलिकित को सुमलित कीजिए और सही कुट च साजद मुहमद, असूची दो मैं, सुर्बहार, सितार, खयाल, और दुर्पद, इसके में एक कुट दे हुए है, तो इसको थोटा कर लेते हैं, कुट देखने के लिए, ये देखिए, इसका कुट आप देख लीजिए, ऐसे कुशन में आपको एक भी आता है, तो वो सही हो जाएगा, इसका सही आंसर है D, ठीक है, तो A का क्या होगा, तीन होगा, ठीक है, मन्जी खां का क्या हो जाएगा, ख्याल, और B का हो जाएगा, चार, बहराम खां का हो जाएगा, धृपद, राम का क्या का गाते थे, धृपद गाते थे, और C का हो जाएगा, दो, बरकत उल्लाह खां क्या है, सितारवादक है, और D का हो जाएगा, एक, तो सज्जाद मुहमत कौन थे, मलकि इस सुर्भाहर ये बजाते थे, अब ये देख सकते हैं, मंजी खान ख्याल गायन से, बहराम खां धृपद गायन से, बरकत उल्लाह खां सितारवादक से, सज्जन मुहमत सुर्भाहर से सम्मनित है, आगे चलते हैं, कोशन नमर सेवन, जनरेल करनेल के नाम से कौन प्रसिद्ध थे, अब्दुलकरीम और अब्दुलहंक, बी हस्सू और हद्दू, सी अली बक्स और फतेह अली, डी खामीद हुसेन और लताफत हुसेन, तो इसका सही आंसर है, सी, अली बक्स और फते, अली जनरेल करनेल के नाम से प्रसिद्ध है, अली बक्स को क्या कहते हैं, जनरेल और फते बक्स को करनेल, जनरेल करनेल के नाम से अली बक्स और फते, अली के नाम से जाना जाता है, आगे चलते हैं, कोशन नमबर आठ, ये कुट दे रखे हैं, उसके बाद मैं उसको दिखाता हूँ आपको, सही कुट को चुनिये, अभी कथन ए है, रामपूर सहसावान घराना ग्वालेर घराने से प्रभावित है, तर्क आरमे रामपूर सहसावान घराने के मुस्ताक हुसैन और निसार हुसैन ग्वालेर के हुद्दू खां के सिश्य थे, इसके कुट है जो, ये आप देख सकते हैं, इसका कुट एक इधर दे रखा है, बाकि दूसरे पेज़ पे है, ए और आर दोनों ही सही है, और आर दोनों गलत है, सी, ए सही है और आर गलत है, D, A गलत है और R सही है तो इसका सही आंसर है C A सही है परंतु R गलत है ये देखे रामपूर सहे सावान घराने ग्वालेर घराने से प्रभावित है ठीक है आगे चलते हैं निमलीखित में से कोशन नमर 9 है ये निमलीखित में से कौन सा राग सिंधी प्रकास राग है शाम कल्यान, मिया की, तोड़ी, मुलतानी या पूरिया तो इसका सही आंसर है पूरिया है जो ये सिंधी प्रकास राग के अंतरगत आता है ठीक है पूरिया राग सिंधी प्रकास राग की सेर्णी में आता है पूरिया मारवा ठाट का राग है जाती साडव साडव वादी गल समवादी नी न्यास के स्वर गनी गायन समय साइकाल संप्रकती राग मारवा सोनी है ठीक है तो यह है नौवा कोशन आगे चलते हैं दस्वे कोशन कि वर गंदर महाविद्याले की स्थाबना किसने की कुमार गंधर बी बाल गंधर सी भारत खंडे डी विश्णु दिगंबर इसका सही आंसर है डी विश्णु दिगंबर जी ने की थी लाहौर में 1901 में की थी गंधर महाविद्याले की स्थाबना 1901 में लाहौर में विश्णु दिगंबर पुलुसकर द्वारा इस्थापित किया है इनका जन्म 18 अगस्त 1872 को महरास्ट के कुरुंड वाड नामक इस्थान पर हुआ था इन्हों ने 1908 में बंबई में गंधर महाविद्याले की स्थापना की पंडित जी ने वर्स 1909 में संगीता मृत प्रभान नामक एक संगीत प्रतिका का भी संपादन आरम किया था ठीक है अठासवबहत्तर में इनका जन्म भी हुआ है यह भी आगटना अठारा अगस्त अठासवबहत्तर में ठीक है और 1901 में इन्हों ने किया था पांच मही को किया था पांच महीं 1901 में आगे चलते हैं कोशन नमर 11 मोगुबाई कुरडी कर के गुरु कौन-कौन थे ए अलादिया खान हैदर खान विलायत हुसेन खान भी भासकर बुआ बड़े मुहमत खान अमान अली खान सी मुस्ताक हुसेन खान हैदर बक्स मुबारक अली खान दी मनी राम रामकृष्ण बुजें रजब अली खान तो इसका सही आंसर है ए अलादिया खान हैदर खान विलायत हुसेन खान मुगुबाई कुंडी कर के गुरु हैं हैं पड़ते हैं थोड़ा सा मुगुबाई कुरिडी कर के गुरु अलादिया खान हैदर खान विलायत हुसेन खान जी हैं इनका जन्म 15 जुलाई में 1904 दस फर्वी 2001 में हुआ था यह दखना कि 2015 जुराई 1904 को हुआ था ठीक हैं में हुआ था मोगु जी को संगीत नाटक अकादमी पुरुषकार 1968 में अपदम भूशन 1974 में मिला था ठीक हैं आगे चलते हैं कोश्चन नंबर बारा इसमें कुटबी दे रखा है तो वह मैं नीचे दिखाऊंगा निम्लिकुद को सुम्लित कीजिए ए विलायत हुसेन खान सुची दो में है जैपूर सेनिया मेहर सेनिया इंदौर बीनकार और इटावा इसका कुट मैं आपको दे देता हूं ये देख सकते हैं तो इसका सही आंसर है बी बी इसका आंसर होगा ये देख लीजिए चलो मिलाते हैं इस बी को एक चार होगा विलायत खान कहां से थे इटावा फिर होता है बी का एक होगा आशिश अली खान कहां से जैपूर सेनिया और सी का दो होगा शर्रन रानी कौन से से थी मिहर सेनिया से थी और डी का तीन हो जाएगा अलीम जफर खान इंदौर बीन का ठीक है तो आगे चलते हैं विलायत खान का इटावा से आशिश अली खान जैपूर से सर्रन रानी मिहर सेनिया से हलीम जफर खान इंदौर के बीन का से संबंदित हैं आगे चलते हैं तो यह कोशन नंबर हमारा था बारा कोशन नंबर 13 के और चलते हैं यह कोशन नंबर 13 है ठीक है रामात्य ने अपनी पुस्तक स्वर मेल कलानीधी में कितने मेल का वर्ड़न किया हैं मिकला कि रामात्य ने जो पुस्तक लेकिए हिस्वर मेल कलानीधी उसमें उन्होंने कितने मेल माने हैं उन्नीस बीस बारा और तईस तो तो सही आंसर है बी उन्होंने बीस ठाट माने हैं बीस मेल उन्होंने माने है रामात्य जी ने आईए पढ़ते हैं थोड़ा सा रामात ने स्वर मेल कला निधी में मेलो की संख्या 20 बानी है इस गरंत का 1550 इसमी में रामात दवारा लिखा गया यहां गरंत पांच भागों में बाटा है उपोध गहत प्रकरण, स्वर प्रकरण, वीना प्रकरण, मेल प्रकरण, राग प्रकरण पंडित जी ने देशी और मार्गी संगीत का वर्णन किया है, साथ सुध, साथ विक्रित स्वरों का भी वर्णन मिलता है, साथ सुध माने हैं, साथ विक्रित, इन्होंने 20 मेल से 63 जन्म रागों को तीन भागों में बाटा है, उत्तम मध्यम अध्धम, ठीक है, ये भी याद इन्होंने जो रागों को तीन भाग में माटा है, उत्तम मध्यम और अध्धम, ठीक है, आगे चलते हैं, कोशन नमबर 14, सारंग देव ने कितने सालांग सूध प्रवंदों का उल्ले किया है, 5, 7, 6 और 8, मैंने कुछ दिन पहले सारंग देव जी के बारे में, पूरी एक अलग से मैंने वीडियो बना रखी है, और उसको मैंने टेलिग्राम पे भी डाला है, और अलग से भी जो वट्सअप पे हैं, उनको भी डाला है, तो आप वहां पे जाके देख सकते हैं, और जो हमारा अच् एक्जाम ठीक है? इस नाम से है, और अलग से पहले बारे में, उसका लिंक दे रखा है, मैंने वहां से ट्रक जाके आप जोड सकते हैं, और वीडियो देख सकते हैं, आप आज भी जोड़ेंगे तो आकल की भी वीडियो आप देख पाएंगे, बीते हुए कल मैंने जितने भी वीडियो डालें, वो भी देख पड़ेंगें, तो बताइए, इसका सही आंसर क्या है, सारंग देम ने कितने सालंग सूर प्रवंदो का लेक किया है, पांस साथ छे आठ, तो इसका सही आंसर है, बी, साथ माने हैं उन्होंने सालंग सूर प्रवंदो, आगे इसको थाड़ा सा पढ़ते हैं, सारंग देम ने सालंग सूर प्रवंदो की संख्या साथ मानी है, यहां गरंत तेरवी सताब्दी के उतरार्ध में सारंग देम ने संगीत रतनाकर की रचना की, एक ची याद रखना, कि ऐसे भी कोशन आ जाता है, कि यह जो सारंग देम की पुस्तक का नाम है, संगीत रतनाकर, वो कौन से गोलार्ध में हुई थी, उतरी गोलार्ध, पूरवी गोलार्ध, रक्षनी, ऐसे भी पूच देते हैं कोशन, तो यह भी याद रखना, कि उतरी गोलार्ध में हुई थी, यहाँ गरंध तेरी सतावी में, उतरार्ध में सारंग देम ने संगीत रतनाकर की रचना की, इसमें नात, शूती, स्वर, ग्राम, जाती, मुर्चना, इत्यादी का विविशन किया गया है, इसके साथ अध्याई माने गए हैं, इस गरंध में 264 र गता है, और इसमें 264 रागों का विवरंड दिया गया है, ठीक है, और साथ इन्होंने मान रखा है, साथ सालंग सूर की प्रवंदर मान रखे हैं, आगे जलते हैं कुश्चन नंबर 15 मुम्मद दबीर खां के शिश्य कौन है, अमजद अली खां, B. करातुल्ला खां, C. राधिका मुहन, मैत्रय, D. बुद्धु देव दास गुपता बुद्धु देव दास गुपता चौता है, और इसका सही आंसर आपको, C है इसका सही आंसर, वाधिका मुहन, मैत्रय, इसका सही आंसर है, तो पढ़ते हैं से, मुहमत दबीर खां के शिश्य राधिका मुहन, मैत्रय है, राधिका मुहन जी का नाम का जन्म, 1917 में हुआ था, इसके पहले गुरु बुद्धु देव दास गुपता जी थे, मित्यु 1981 में हुआ तथा, 1971 में इन्हें संगीत नाटक अकाद्मी पुरुषकार से सम्मानित कि ठीक है, कोशन नमबर 16, भंजनी किसका प्रकार है, ए मुर्चना, बी प्रवंद, सी, रूप का लिप्ति, डी गीती, तो इसका सही आंसर है, सी, रूप का लिप्ति, बंजनी, इसका प्रकार है, आगे हम पढ़ते हैं, देखिए, बंजनी रूप का लप्ति का प्रकार है, अलाप्ति भी अलाप का एक प्रकार था, अलाप्ति में राग के स्वरूप की पून रूप से व्यक्ति किया जाता है, अलापती दो प्रकार का होता है राग लिप्त रूप का अलापती ठीक है राग अलापती इसमें स्वरों के प्रियोग से राग का तीरो भाव किया जाता था था यहां ताल में बद्ध नहीं होती थी पर लै में बद्ध होती थी रूप का अलापती ये दो प्रकार के होते हैं पति ग्रहनी का दो भंजनी, भंजनी के दो प्रकार स्थाई और रूपक भंजनी, ठीक है? आगे चलते हैं, कोशन नमबर 17, जैपूर सेन्या घराने के सितार में कितने परदे हैं? 19, 17, 20, 21 जैपूर सेन्या घराने के सितार में 17 परदे हैं, ठीक है? जैपूर सेन्या घराने के सितार में 17 परदे होते हैं, तानसेन जैपूर में, ठीक है? आई यह रहा है जैपूर में जैपूर सेनिया घराने में सितार में सत्र परदे होते हैं ठीक है एक तो यह हो गया तांसेन को सेनिया घराने का आधी पूरुस माना जाता है सेनिया घराने ने बारा परकार की वाधन किर्याओं को बताया है सितार वाध्य का जनक अमीर खुसरो को माना जाता है सितार को सहतार भी कहा जाता है ठीक है कोर्शन नंबर 18 के और चलते हैं हरी नासव है ए गंधार ग्राम की मुर्चना बी सड़स ग्राम की मुर्चना सी मध्यम ग्राम की मुर्चना डी जाती गांद क्या है तो इसका सही आंसर है यह सी है मध्यम ग्राम की मुर्चना है देख लेते हैं इसको थोड़ा सा हरी नासव मध्यम ग्राम की मुर्चना है मध्यम ग्राम की अन्य मुर्चना सौवीरी हरी नासवा कलोपनता सुद्ध मध्यमा मारगी पौरवी हस्यका ठीक है और सड़जग्राम की मुर्चना है उत्तर मंद्रा रजिनी उत्तर रायता सुद्ध सड़जा मत्स रिक्यता अश्वक्रांता अभी रुद्रागता ठीक है आगे चलते हैं कोशन नमबर 19 अनंत मनोहर जोसी किस नाम से प्रसिद्ध थे ए अन्ना बुवा बी मिरासी बुवा सी अन्तु बुवा डी नीलकंट बुवा तो इसका सही आंसर है अन्त मनोहर जोसी किस नाम से प्रसिद्ध थे तो अन्तु बुवा के नाम से प्रसिद्ध थे आई इनके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं 1955 में मिला था इनके मित्यु बारा सितमर 1967 को हुई थी आगे चलते हैं कोशन नमबर 20 क्रितन शब्द का क्या अर्थ है एक अगहाद से एक स्वर एक बी है एक अगहाद से एक से अधिक स्वर सी गत का प्रकार या डी ताल का प्रकार तो इसका सही आंसर है क्रितन एक अगहाद से एक से अधिक स्वर एक ही अगहाद से एक से अधिक स्वर होते हैं तो क्रितन कहलाता है ठीक है आई इसको पढ़ते हैं क्रितन एक अगहाद से एक से अधिक स्वर का निकालना क्रितन कहलाता है ठीक है कोशन नमर 21 जंत्र किस वादे से सम्मंदित है? A. सप्त तंत्री B. पंच तंत्री C. चतुर तंत्री या D. त्री तंत्री तो इसका सही आंसर है. D. त्री तंत्री कहलाता है जंत्र. जंत्र किस वादे से सम्मंदित है? त्री तंत्री वादे से सम्मंदित है. जंत्र त्री तंत्री वादे से सम्मंदित है. सारंग देम्दी ने त्री तंत्री वीना का वर्णन किया है. इसे बाद में जंत्र भी कहा जाने लगा. इसमें 5 तंत्रियां तथा 16 परदे थे, 3 तंत्री का विकास दो रूप में हुआ, था एक रूप में तंबूरा तथा दूसरा सितार है, कृष्ण भक्त कवियों की रचनाओं आइने अकवरी संगीत परिजात आधी ग्रंथों में 3 तंत्री वीना का वर्णन है, जिसमें इसप कौन सा ठाट मेजर स्केल के समान है, काफी विलावल आसावरी या खमाज यह सी आसारी दे रखा है, लेकिन यह आसावरी है तो इसका सही आंसर है विलावल जो है नेचुरल ठाट है, मिलकी मेजर स्केल का ठाट है विलावल ठाट मेजर स्केल के समान है, मेजर कौड का अर्थ है बड़ी स्वर, सहती, साग अपा को एक साथ गाने बजाने पर मेजर कौड होता है सातों सवरों को क्रम अनुसार व्यवस्थित करने पर विलावल के स्वर प्राप्त होते हैं, यही major skill है, question number 23, गुनिदास की संगितिग्य का उपनाम है, question number 23 है, गुनिदास की संगितिग्य का उपनाम है, बाल कृष्ण भूवा, बी जगरनात भूवा, C. राम कृष्ण बुआ B. सुरिक कृष्ण बुआ तो इसका सही आंसर है इसका सही आंसर है B. ठीक है जगरनात बुआ को गुनी दास के नाम से जाना जाता है उपनाम से जाना जाता है इसको जगरनात बुआ को गुनी दास के नाम से जाना जाता है यह हमें साया रखना और आगे पढ़ते हैं हम इसको थोड़ा सा पंडित राम कृष्ण बुआ बुजे इनका जन्म 1881 इस्वी में सावंत वाडी के उक्रा नामक ग्राम में हुआ था इनका निधन 5 मई 1945 को पूना में हुआ था बाल कृष्ण बुआ बाल कृष्ण बुआ का जन्म को लाहपूर के पास चंदूर ग्राम 1849 इस्वी में हुआ था इनको कलावंत के नाम से जाना जाता है इसके शिश्य में पंडित विश्ण दिगंबर पलुसकर अनन्त मनुहर जो सी नील कंट बुआ बासन राव आदी है ठीक है आगे चलते हैं कोष्ण नबर 24 रेमर रेसा नीसा नी यह स्वर संगति कि सराकी है स्याम कल्यान मदमात सारंग सी मिया की मलहा यडी सुद सारंग तो उसका सही आंसर है बी सुद सारंग का यह स्वर संगति जो दी है शुद सारंग की है आईए पढ़ते हैं थोड़ा रेमरेसा नीसा नी यह स्वर संगीत शुद सारंग राकी है यह कल्यान ठाटका रार है जाती ओड़व साड़व वादी दे समवादी पन्यास के स्वर रेपनी गायन समय मद्यांतर है संपर्कति राग स्याम कल्यान है ठीक है आगे चलते हैं कोशन नमर 25 के वर कौन सी विधा नीबद्द गान सैली में नहीं आती ए प्रवंद भी रागलाप सी खयाल या डी दुरुपद तो बी जो अलाप आता है राग का जो अलाप होता वो निबद्द नहीं होता वो अनिबद्द होता है इसको दो पढ़ते हैं रागलाप निबद्द गायन की शैली में नहीं आता है प्राचीन काल में यहाँ अनिमत दगान के अंतरगत रागलाप का प्रमुक इस्थान था, किसी गीत के गायन से पूर्व किया जाने वाला अलाप ही रागलाप कहलाता है, रागलाप में दस लक्षन का पालन पूर्ण रूप से पालन किया जाता है, रागलाप में राग का ने आपको नाम बताई दिया है को और बता देता हूं और म्यूजिक एक्जाम के नाम से टेलीग्राम है यहां से आप जोड़ सकते हैं जो भी हल्प होगी वहां से आपको मिल जाया करेगी जो भी प्राइबिट और गॉर्मेंट जोब की जो भी अप्टेट आती रहती है वहा की तैयारी करें डियो कि या एन वियस की या नेट की तो उनको भी जोड़िए ताकि उनकी भी हल्प हो पाए तो आज के लिए इतना ही थैंक्यू एब्रीवन जय हिन जय भारत